आप लोग स्क्रीन पर फोटो देखकर समझ गए होंगे कि आज हम लोग राहुल गांधी के बारे में बात करने वाले हैं। ये अभी चर्चा में इसलिए है क्योंकि आप देखिए मोदी की जाति सरनेम को लेकर इन्होंने कुछ टिप्पणियां की थी और इनके खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर किया गया था। और इसमें आप देखेंगे ये आरोपी थे, एक तरह से दोष सिद्ध हो चुका है इन पर और दो साल की इन्हें सजा सुनाई गई है। ये अलग बात है कि इन्हें जमानत भी मिल चुकी है। तो ये पूरा मामला क्या है और राहुल गांधी के बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देखेंगे। इनका पारिवारिक बैकग्राउंड क्या है, इनकी शिक्षा किस तरह से रही है, राजनीतिक सफर क्या रहा है और इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं, तो उन विवादों पर भी हम लोग बात करेंगे। और अभी हाल ही में इन्होंने भारत जोड़ो यात्रा भी की हुई है, तो ये भारत जोड़ो यात्रा के दौरान की ये तस्वीर है, इस स्क्रीन पर आप लोग देख रहे होंगे। अगर गांधी नेहरू परिवार को हम लोग देखें ना, तो आप लोग पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारे देश के पहले क्या प्रधानमंत्री, पहले पीएम, और उनकी बेटी थी इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी की शादी होती है फिरोज गांधी के साथ और इंदिरा गांधी फिरोज गांधी के दो बेटे थे, एक rajiv gandhi, दूसरे संजय गांधी। rajiv gandhi की शादी होती है sonia gandhi के साथ। sonia gandhi और rajiv gandhi के दो बच्चे, rahul gandhi बेटा और priyanka gandhi बेटी थी। और संजय गांधी की शादी होती है मेनका गांधी से और उन दोनों के बेटे हैं वरुण गांधी। और आपको मालूम होगा कि राहुल गांधी कांग्रेस के लीडर हैं और वरुण गांधी बीजेपी में शामिल हैं, ठीक है। और कांग्रेस की बात करें तो आप सभी जानते हैं एक पुराना राजनीतिक दल है। अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी देश की आजादी के एक संगठन के रूप में, और पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे उसके, और संस्थापक थे ए ओ ह्यूम। और भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो उन्नीस सौ अस्सी में इसकी स्थापना हुई थी, पहले अध्यक्ष उसके अटल बिहारी वाजपेयी हैं। और राहुल गांधी की अगर हम लोग बात करें तो इन्हें आप लोग स्क्रीन पर और देख रहे हैं। इनका पूरा नाम राहुल गांधी ही है। इनका जन्म उन्नीस जून उन्नीस सौ सत्तर में हुआ था। इनका जन्म नई दिल्ली भारत में हुआ था। इनके पिता का नाम rajiv gandhi, इनकी मां का नाम sonia gandhi। और आप सभी जानते हैं rajiv gandhi हमारे देश के युवा प्रधानमंत्री थे। और इनकी बहन का नाम priyanka gandhi है और इनकी दादी इंदिरा गांधी थी। और इनकी शिक्षा की बात करें तो सेंट कोलंबस स्कूल दिल्ली से इन्होंने शुरुआती शिक्षा ली और दून स्कूल मॉल देहरादून उत्तराखंड से भी इन्होंने शिक्षा ली। और आगे की विश्वविद्यालय की शिक्षा, शिक्षा की बात करें तो सेंट स्टीफन्स कॉलेज दिल्ली से इन्होंने पढ़ाई की। Harvard University Cambridge Massachusetts America से भी इन्होंने शिक्षा ली हुई है। और रॉलेंस कॉलेज शीतकालीन पार्क फ्लोरिडा अमेरिका से भी शिक्षा ली है। ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज इंग्लैंड से भी पढ़ाई की हुई है। तो आप कह सकते हैं कि इनके जो कांग्रेस के लोग होंगे उनके नेता पढ़े लिखे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
और शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो रॉलिंस कॉलेज फ्लोरिडा अमेरिका से कला में स्नातक किया हुआ है। इंग्लैंड के कैम्ब्रिज ट्राइनिटी कॉलेज से एमफिल किया हुआ है इन्होंने। लेकिन आप सभी जानते हैं कि राजनीति में ये अभी तक तो असफल दिख रहे हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि शिक्षा में भले इन्होंने पीएचडी की हुई हो, पढ़े लिखे हो, और हमारे देश में तो शिक्षा से ज़्यादा राजनीति में सफलता देखी जाती है। व्यवसाय की बात करें तो भारतीय राजनेता है, पॉलिटिशियन है और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। राहुल गांधी की एक तो आप देखेंगे गर्लफ्रेंड को लेकर, लव स्टोरी को लेकर कई बार ये चर्चा में बने रहते हैं और इनके कहते हैं कि अफेयर्स रहे हैं, कई आप देखें लेखकों ने स्वीकार भी किया। नोएल जहीर, ये आप देखें राहुल गांधी का ना, नाम सर्वप्रथम आज्ञा आघान आघान के राजा की पोती नोएल के साथ जुड़ा था। इन दोनों को कई बार भारत के बाहर एक साथ देखा गया था, परंतु राहुल का यह रिश्ता ज्यादा दिन तक नहीं चल सका और नोएल ने 2013 में मिस्र के राजकुमार से विवाह कर लिया। फिर इनका जाम जुड़ता है वेरोनिक कार्टिली से और इनसे राहुल की मुलाकात 1990 में कैम्ब्रिज में हुई थी, परंतु इनके रिश्तों का खुलासा उन्नीस के बाद हुआ। इसके बाद कई बार इन दोनों को एक साथ छुट्टियां मनाते हुए भी देखा गया है और एक बार तो वेरोनिक को लक्षद्वीप और केरल में राहुल गांधी और उनकी बहन और परिवार के साथ भी स्पॉट किया गया था और जिसने इनके रिलेशन में होने की खबरें और पक्की हो गई थी। और हमारे देश में राजनीति की दुर्भाग्य कहिए, आपकी पर्सनल जिंदगी को, को ज़्यादा देखा जाता है, वरना नेता हैं उनकी भी अपनी जिंदगी होती है, सब अपना अपना कुछ कर सकते हैं, घूम सकते हैं, उसमें कौन सी गलत बात है। अगर हम लोग इनकी राजनीतिक यात्रा की बात करें तो राहुल गांधी 2004 में उत्तर प्रदेश के अमेठी निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा सदस्य के रूप में चुने गए थे। पहली बार 2004 में इन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा और ये चुनाव जीते भी थे। और आप सभी को मालूम है कि अगर आपको लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं है। और एक बात याद रखिएगा, लोकसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट मतदाताओं जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आप लोग वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा और वोट भी डालने जाते होंगे। और उत्तर प्रदेश की बात करें तो आप देखते हैं राजनीतिक दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। लखनऊ इसकी राजधानी, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती, राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है। आठ राज्यों से लगती है, एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। और ऐसा कहा जाता है कि दिल्ली की जो गद्दी है ना, उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। और प्रधानमंत्रियों की अगर सूची उठा के देखें ना तो अधिकतर प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से निकल के आए हुए हैं, ठीक है। और टोटल लोकसभा में आप देखते हैं 543 सीटें हैं लोकसभा।
में। फिर आप देखिए 24 सितंबर 2007 को उन्हें अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव के रूप में नियुक्त किया जाता है। फिर उन्हें भारतीय राष्ट्रीय छात्र संघ और भारतीय युवा कांग्रेस का कार्यभार प्रभार भी सौंपा जाता है। 2009 के आम लोक आम चुनाव में उन्होंने अमेठी निर्वाचन क्षेत्र से अपनी लोकसभा सीट को कायम रखा और फिर से जीत इन्होंने दर्ज की। फिर आप देखें जनवरी 2013 में उन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया जाता है। 2014 में लोकसभा चुनाव में उन्होंने अमेठी की लोकसभा सीट से पुनः जीत दर्ज की और अपनी लोकसभा सीट को बरकरार रखा। लेकिन 2019 जब आप देखते हैं बीजेपी परचम लहरा रही थी और मोदी नाम ब्रांड बन चुका था और आपने देखा है कि उनके नाम पर जो भी चुनाव लड़ा जीतते गए, बड़े बड़े धुरंधर चुनाव हार गए। तो आप देखेंगे 2019 के राहुल गांधी ने दो लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा, एक तो केरल के वायनाड से और दूसरी थी आप देखेंगे अमेठी उत्तर प्रदेश की। लेकिन आप सभी जानते हैं कि स्मृति ईरानी के सामने इन्हें हार का सामना करना पड़ा। राहुल गांधी अमेठी से चुनाव हार जाते हैं, लेकिन आप देखते हैं वायनाड से लोकसभा सदस्य चुने जाते हैं और अभी वर्तमान में आप देखते हैं कि ये लोकसभा सदस्य हैं वायनाड केरल से। बाद में राहुल गांधी ने आम चुनाव में कांग्रेस के दयनीय वितरण की ज़िम्मेदारी लेते हुए अध्यक्ष पद से इन्होंने इस्तीफा भी दे दिया था। ठीक है, अब आप देखिए इस तरह के किसी पद पर आप होते हैं तो स्वाभाविक सी बात रहती है कि आपको बहुत सारे पसंद करने वाले होते हैं, नापसंद करने वाले भी होते हैं, तो इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं। और अगर विवादों की बात करें तो राहुल गांधी विवादों में तब आए जब उनके द्वारा बताए गए नाम और जन्म की तारीख तथा उनके कॉलेज प्रमाण पत्र में दर्ज नाम उनकी की, उनके की तारीख में असमानता के कारण उनकी काफी आलोचना हुई थी। राहुल द्वारा हिंदू उग्रवाद और इस्लामी आतंकवाद पर टिप्पणी की और जिसमें उन्होंने कहा कि हिंदू उग्रवाद इस्लामी आतंकवाद से ज्यादा खतरनाक है और इस विवाद पर टिप्पणी के कारण उन्हें कड़ी आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ा था। और उत्तर प्रदेश की एक लड़की ने राहुल पर आरोप लगाया कि कहा कि उन्होंने अपने दोस्त के साथ मिलकर इनका बलात्कार किया। हालाँकि सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा जाँच के दौरान उन्हें आरोप मुक्त कर दिया था। देखिए और बता दूँ एक आपको, आरोप लगना और आरोप सिद्ध होने में जमीन आसमान का फर्क होता है। आरोप किसी पर भी लग सकता है, लेकिन जब तक आरोप सिद्ध नहीं हो जाता है तब तक सच नहीं माना जाता है। राहुल ने विवाद पर बयान देते हुए कहा कि गरीबी केवल एक मन की अवस्था है और जिससे उन्हें कड़ी आलोचना का सामना करना पड़ा था। 2011 में मई में भट्टा पारसौल गाँव में किसानों के साथ एक राजमार्ग परियोजना के खिलाफ विरोध प्रदर्शन के दौरान उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया गया था। बहुचर्चित नेशनल नेशनल हेराल्ड मामले में उन पर भ्रष्टाचार का आरोप भी लगा है। और संसद सत्र के दौरान इन्होंने अपने भाषण के बाद पीएम मोदी को जाकर गले लगाया था, फिर लौटकर अपनी ही पार्टी के नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया की तरफ आँख मारकर इशारा किया था और इस घटना को मीडिया में खूब कवरेज मिला था। और इस संदर्भ में राहुल की बहुत निंदा भी की गई थी। और अब तो आप देखते हैं कि सिंधिया बीजेपी में जा चुके हैं। एक बार अपनी सभा में राहुल ने यह भी कह दिया था कि गांधी जी की हत्या के पीछे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का हाथ है, यानी कि आरएसएस का। और हिंदू राष्ट्र हिंदुत्व की बात करता है ना ये संगठन आरएसएस, नागपुर में हेडक्वार्टर देखने को मिलता है। बीजेपी को काफी मदद भी करता है चुनाव में जिताने में। उनके इस कथन के कारण उन्हें कई लोगों की निंदा का पात्र भी बनना पड़ा था। और एक बात आपको बता दूं, हमारे जो पहले गृह मंत्री थे ना और उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने गांधी जी की हत्या के बाद इस संगठन पर, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर प्रतिबंध भी लगा दिया था। ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक बार राहुल गांधी ने अपने भाषण में बोला था कि गरीबी एक मानसिकता है जिसके कारण आप देखते हैं तूल पकड़ा था और विवादों का सामना भी करना पड़ा। अभी मोदी सरनेम को लेकर की गई टिप्पणी, अपनी टिप्पणी पर राहुल को सूरत कोर्ट की ओर से दोषी करार दिया गया और इसके साथ ही आपराधिक मानहानि के इस मामले में उन्हें दो साल की सजा भी दी गई मिली है। और देखिए क्या रहता है कि मानहानि कहने का मतलब होता है आप किसी पर टिप्पणी कर रहे हैं, वो आपके खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर कर सकता है कि उसकी छवि को लेकर आपने इस तरह का कमेंट किया है कि उसकी छवि को नुकसान पहुंचा है। ये पूरा मामला हाल में क्या था, 2019 के लोकसभा चुनाव में कर्नाटक के कोलार में एक रैली के दौरान राहुल गांधी ने कहा था कि आखिर सभी चोरों के सरनेम मोदी ही क्यों होते हैं, और इस टिप्पणी पर काफी बवाल भी मचा था, जिसके बाद बीजेपी विधायक और गुजरात के पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी ने टिप्पणी को लेकर आपराधिक मानहानि मामला दर्ज कराया था और कहा गया है कि राहुल गांधी का बयान पूरे मोदी समाज के लिए अपमानजनक है और इससे पूरे मोदी समुदाय को बदनाम किया गया है। तो इस तरह से आप देखेंगे एक शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं यह किसकी, राहुल गांधी की। ठीक है, और किसी के बारे में जानना हो तो आप उसका नाम बता सकते हो, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।